बिहार के बक्सर जिले में एक महिला के साथ छेड़खानी करना CRPF के जवान को महंगा पड़ गया। पुलिस ने गिरफ्तार कर उसे सलाखों के पीछे बंद कर दिया। दरअसल ये पूरा मामला चलती ट्रेन का है। चलती ट्रेन में महिला के साथ छेड़खानी करना एक CRPF के जवान को महंगा पड़ गया। महिला की शिकायत पर पुलिस ने आरोपित जवान को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज दिया। आरोपी के खिलाफ बक्सर जीआरपी थाने में केस दर्ज किया गया। आरोपी CRPF के जवान नशे की हालत में था और महिला के साथ एक बर्थ में सोने की जिद कर रहा था। यह मामला दिल्ली से गुवाहाटी जाने वाली नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस का बताया जा रहा है। जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक दिल्ली की रहने वाली महिला नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस में सफर कर रही थी। पीड़ित महिला दिल्ली से गुवाहाटी जाने वाली ट्रेन में असम में सवार हुई थी। जैसे ही ट्रेन इलाहाबाद पहुंची, नशे में धुत CRPF का जवान महिला बर्थ पर आकर बैठ गया। महिला को अकेला पाकर वो उसके साथ छेड़खानी करने लगा और उनका कहना था कि वह महिला के साथ एक बर्थ पर सोएगा। बार बार समझाने के बाद भी वह अपनी बात पर अड़ा रहा। महिला की बात वो सुनने को तैयार नहीं था और एक ही बर्थ पर सोने की जिद महिला के साथ करने लगा। मैं आरोपी जवान शराब के नशे में था। महिला ने इसकी शिकायत पुलिस से कर दी। फिर क्या था, फिर CRPF के जवान को सलाखों के पीछे बंद कर दिया गया। आपको बता दें, ट्रेन जैसे ही पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन से खुली, महिला ने इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दे दी। सूचना मिलते ही जो पुलिस है वो हरकत में आई और बक्सर जीआरपी थाने की पुलिस एक्टिव हुई और जैसे ही ट्रेन बक्सर स्टेशन पहुंची, वहां पहले से मौजूद टीम ने उसे दबोच लिया। पुलिस ने छेड़खानी के साथ साथ आरोपी के खिलाफ शराब पीने का भी मामला दर्ज किया है। गिरफ्तार CRPF का जवान छपरा जिले के सोनपुर थाना के बदुराही गांव का रहने वाला बताया जा रहा है। CRPF जवान का नाम नीरज कुमार है और वो एक महिला के साथ छेड़खानी करता हुआ पकड़ाया। उसे पुलिस ने गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेज दिया। आपको बता दें कि वो महिला को अकेला पाकर उसके साथ छेड़खानी करना चाहता था। इतना ही नहीं, CRPF का जवान महिला के साथ उसके बर्थ पर सोने की जिद करने लगा।
इसको देख महिला ने इसकी शिकायत कंट्रोल रूम से की और इस बात की जानकारी जैसे ही कंट्रोल रूम को लगी, वैसे ही कंट्रोल रूम ने महिला की शिकायत सुनी और उस CRPF के जवान को गिरफ्तार कर लिया। उनके खिलाफ, आरोपी के खिलाफ शराब पीने का भी मामला थाने में दर्ज किया गया है। उनसे पूछताछ फिलहाल चल रही है। पुलिस पूरे मामले की तहकीकात में जुटी हुई है। इस पूरे मामले को लेकर जीआरपी थानाध्यक्ष रामाशीष प्रसाद ने बताया कि शराब के नशे में जवान महिला के साथ से छेड़खानी कर रहा था। मामला दर्ज कर लिया गया है। मेडिकल टेस्ट कराने के बाद उसे जेल भेज दिया जाएगा। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।